भारत के पहले वायसराय lord canning वैसे तो भारत के गवर्नर जनरल बनकर के भारत आए थे, लेकिन सन अठारह के अधिनियम के तहत भारत के गवर्नर जनरल को भारत का वायसराय बना दिया गया और इस प्रकार से lord canning जो कि भारत के गवर्नर जनरल थे और यही जो है भारत के आखिरी गवर्नर जनरल भी हुए, Bharat ke vaysaray बना दिए गए। तो आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे lord canning के विषय में। तो lord canning जिसका कार्यकाल देखिएगा, इसको दो तरह से आप लोगों को याद रखना है इसके कार्यकाल को। एक 1856 में ये भारत आया था गवर्नर जनरल बनकर के 1856 में, और ये अठारह तक भारत का गवर्नर जनरल रहता है। फिर अठारह के अधिनियम के तहत इसको भारत का वायसराय बना दिया जाता है। तो इस तरह ये अठारह तक भारत में रहता है। तो शुरुआत के दो वर्ष इसने गवर्नर जनरल के रूप में काम किया और उसके अगले चार वर्ष अठारह से लेकर के अठारह तक इसने भारत के वायसराय के रूप में शासन किया या फिर काम किया। <clears throat> तो देखिएगा lord canning, इसको अगर आपसे कभी पूछा जाए कि भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था, तो ये था lord canning. वहीं भारत का पहला वायसराय तो वो भी कौन था, यही lord canning, क्योंकि यही था गवर्नर जनरल तो इसी को वायसराय बना दिया गया। तो पहला चीज ये। तो इसके समय की क्या महत्वपूर्ण घटनाएं थी उस पर अब हम लोग आते हैं। अठारह की क्रांति काफी बार पूछा गया है कि सन अठारह की क्रांति के समय गवर्नर जनरल कौन था, तो कौन था भाई governor general? Lord Canning. इसी के समय में हुआ था ना अठारह की क्रांति। लॉर्ड डलहौजी इसके पहले था भारत का गवर्नर जनरल, उसने हड़प नीति लाया, दुनिया भर की चीजें की, उससे भारतीय लोग परेशान हो गए और lord canning के टाइम पर क्रांति कर दिया। तो अठारह की क्रांति lord canning के समय। एक आप लोग याद रखेंगे अठारह की एक घटना, अठारह विधवा पुनर्विवाह अधिनियम, ये इसके गवर्नर जनरल रहते समय लाया गया था ये अधिनियम, विधवा पुनर्विवाह अधिनियम। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है विधवा पुनर्विवाह अधिनियम, और यह अधिनियम ईश्वर चंद्र विद्यासागर जी के प्रयासों के फलस्वरूप लाया गया था। ईश्वर चंद्र विद्यासागर, ध्यान रखेंगे। तो विधवा पुनर्विवाह अधिनियम सन अठारह lord canning के गवर्नर जनरल रहते समय पारित हुआ था। इस अधिनियम के तहत भारत में विधवाओं को पुनर्विवाह करने का अधिकार प्रदान किया गया। नहीं तो क्या होता था, विधवाओं को विवाह करने का अधिकार नहीं होता था, या तो उनको अपने पति के चिता के साथ जल जाना होता था, जिसको सती प्रथा कहा जाता है। और सती प्रथा को भारत में किसने प्रतिबंध किया था, आप लोग जो है नीचे कमेंट करके बताइएगा कि सती प्रथा के विरुद्ध किसने कानून बनाया था। आप लोग अभी कमेंट करके बताइएगा। देखिएगा इस तरह से हम क्वेश्चन पूछते हैं ना, मैं हूं या कोई भी हो जिसका भी आप लेक्चर देखते होंगे यूट्यूब में कहीं पर भी, तो अगर आपसे इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है तो आप लोग उसका जवाब दिया करिएगा। आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे तो वो आपके दिमाग में भी छपेगा, और कभी वो प्रश्न आपको कहीं दिखता है किसी एग्जाम में तो आपको ध्यान आएगा कि हाँ मैंने इस क्वेश्चन को, इस आंसर को कहीं लिखा था। तो आप जो है क्वेश्चन का आंसर नीचे जरूर किया करिएगा, जो भी पूछे, चाहे मैं हूं या कोई भी हो। तो सती प्रथा बताइएगा। तो 1856 में विधवा पुनर्विवाह अधिनियम lord canning के समय, ईश्वर चंद्र विद्यासागर। 1856 की ही एक और घटना है, वो भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। 1856 में जो lord canning था, इसने मुगल बादशाह, उस समय कौन थे मुगल बादशाह? बहादुर शाह जफर, ये थे ना मुगल बादशाह। तो 1856 में इसने मुगल बादशाह का अपमान किया। क्या किया इसने? मुगल बादशाह और जो मुगल साम्राज्य है उसके लिए एक मतलब बात कही कि जब मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर इसकी डेथ हो जाएगी तो इसके जो उत्तराधिकारी होंगे, जो अगले बादशाह बनेंगे, उनको हम सम्राट की उपाधि नहीं देंगे, केवल राजा की उपाधि देंगे। ये चीज बोला गया किसके द्वारा? lord canning के द्वारा। और इससे पहले ना लॉर्ड डलहौजी ने यह बोला था कि जो मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर इसकी मृत्यु के बाद ये क्या कहते हैं, जो लाल किला जहां पर मुगल बादशाह रहा करते थे, तो लाल किला त्यागना पड़ेगा बहादुर शाह जफर के मृत्यु के बाद उसके उत्तराधिकारियों को, वो कुतुब मीनार के निकट कहीं हम लोग व्यवस्था कर देंगे। तो ये लॉर्ड डलहौजी ने बोला था और lord canning ने बोला था कि हम सम्राट की उपाधि नहीं देंगे, केवल राजा की उपाधि देंगे। मतलब कि धीरे धीरे ये लोग जो है मुगल साम्राज्य को खत्म करना चाहते थे, लेकिन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद वो एकाएक समाप्त हो जाता है मुगल साम्राज्य। तो ये चीजें थी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पहले की दो चीजें। अब बात करते हैं हम लोग अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद, मतलब कि जब अठारह सौ अट्ठावन के अधिनियम के तहत इसको भारत का वायसराय बना दिया गया, तो क्या कुछ इसने महत्वपूर्ण कार्य किए उसको हम लोग देख लेते हैं। तो देखिएगा, जो पहला जो चीज है, जब ये वायसराय बन गया, मतलब कि अठारह सौ अट्ठावन के बाद, तो पहला चीज आप लोग याद रखेंगे सैन्य सुधार। सैन्य सुधार देखिएगा, अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी उसमें सैनिकों के असंतोष की महत्वपूर्ण भूमिका थी। मतलब जो सैनिक थे वो लोग असंतोष थे ब्रिटिश सरकार से, चर्बी वाले कारतूस पकड़ा देते थे, समुद्र पार लड़ने के लिए भेज देते थे। तो अब जो है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, मतलब कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन को तो समाप्त कर दिया गया, लेकिन अब जो है शासन सीधे क्राउन के हाथों में चला गया, सम्राट के हाथों में चला गया। तो ब्रिटिश सरकार को यह डर था कि अगर सेना में बड़ी संख्या में भारतीय होंगे तो आगे चल करके फिर से इस तरह की घटना घटित हो सकती है। तो इसको खास हिदायत दिया गया कि ब्रिटिश सेना में भारतीय लोगों को कम करना शुरू कर दो और अंग्रेज सैनिकों की संख्या को बढ़ाना शुरू कर दो। तो यहां पर जो है ये भारतीय सैनिकों की संख्या को कम करना शुरू कर देता है और अंग्रेज सैनिकों की संख्या को बढ़ाना शुरू कर देता है। इसके अलावा अठारह के अधिनियम में यह भी बोला जाता है कि तोप खाने का जो अधिकार है वो भारतीय सैनिकों के पास नहीं होना चाहिए, अंग्रेजों के पास होना चाहिए। तो इन सब चीजों को इसने अमल किया, मतलब भारतीय सैनिकों की संख्या को कम करना प्लस तोप खाने से भारतीय सैनिकों को दूर रखना। तो ये सैन्य सुधारों के अंतर्गत आप लोग ध्यान रखिएगा। इसके बाद देखिएगा, lord canning ने भारत में, मतलब उस समय का जो ब्रिटिश भारत था उसकी आर्थिक स्थिति थोड़ी चरमरा गई थी, तो भारतीय आर्थिक स्थिति या फिर अर्थव्यवस्था को ऊपर उठाने के लिए, आर्थिक स्थिति को सुधारने का इसने प्रयास किया। और एक ब्रिटिश अर्थशास्त्री जिसका नाम था विल्सन, ध्यान रखेंगे ये एक अर्थशास्त्री था विल्सन, इसको जो है भारत बुलाता है। किसको? ब्रिटिश अर्थशास्त्री विल्सन को। और ब्रिटिश अधिकारी विल्सन आता है, यहां देखता है यहां की स्थिति को। उसके बाद ये क्या करता है, पहला चीज आयकर लगाना शुरू कर देता है। आयकर, इनकम टैक्स, आयकर। तो ये जो आयकर है ना, 500 रुपए से अधिक आय पर लिया जाता था। 500 रुपए से अधिक जिसकी आय होगी उससे जो है आयकर लिया जाएगा। कितना लिया जाएगा? तो 1% लिया जाएगा। अभी क्या क्राइटेरिया है, 2.5 लाख या 3 लाख कुछ है ना, उसके ऊपर वाले को कर लेते हैं शायद, मुझे थोड़ा सा ध्यान नहीं आ रहा है। तो ये 500 रुपए से अधिक आय वालों पर 1% आयकर निश्चित किया गया। ये विल्सन का प्लान था। इसके बाद आयात कर, आयात कर ये जो है 10% किया गया आयात कर, जो भी सामान बाहर से आएगा। निर्यात कर जो बाहर भेजा जाएगा उसको 4% किया गया। ये जो है आर्थिक सुधारों के तहत था। इसके अलावा इसने जो है नमक पर कर बढ़ा दिया। देखो जो अंग्रेज थे ना वो नमक पर बहुत ज्यादा कर लिया करते थे, और महात्मा गांधी जी ने तो नमक कानून के उल्लंघन के लिए दांडी यात्रा किया था, जो अहमदाबाद में साबरमती आश्रम है वहां से लेकर के दांडी समुद्र तट तक। तो इसने जो है नमक पर जो कर लगता था, नमक कर, उसको बढ़ा दिया। इसके अलावा तंबाकू पर कर लगाया गया। तो ये चीजें आप लोग ध्यान रखेंगे। ये lord canning के समय में आर्थिक स्थिति को सुधारने के उद्देश्य से ये सारा कुछ किया गया। इसको मैं क्लीन कर लेता हूं। इसके बाद अगला जो इंपॉर्टेंट चीज है जो अक्सर पूछा जाता है, अठारह सौ उनसठ में हुआ था, अठारह सौ उनसठ का बंगाल किराया अधिनियम। ये जो बंगाल किराया अधिनियम है ये लॉर्ड कॉर्नवालिस के स्थायी बंदोबस्त से जुड़ा हुआ है। कब लाया गया था बंगाल किराया अधिनियम? तो अठारह सौ उनसठ में बंगाल किराया अधिनियम। देखिए अठारह सॉरी सत्रह सौ तिरानवे में लॉर्ड कॉर्नवालिस ने बंगाल में क्या किया था, अपना वो लागू किया था ना, स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था। तो उस स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था के तहत क्या था कि बंगाल की जितनी भी जमीन है वो किसके सुपुर्द कर दी गई, किसके अधिकार में कर दिया गया, तो जमींदारों के अधिकार में। मतलब कि बंगाल की संपूर्ण भूमि किस का मालिक कौन हो गया, जमींदार। और जो किसान था, किसान रैयत, तो वो जो है भूमि का केवल किराएदार बनकर के रह गया। ये कब से हुआ था, सत्रह सौ तिरानबे से। तो अब जो भूमि का मालिक है मतलब कि जमींदार, वो जो है अपने हिसाब से अपने जमीन में किराएदार रखने लगा। जो किसान उसको ज्यादा अच्छा किराया देगा, जिसके साथ उसका अच्छा पटेगा, अच्छा जमेगा, उसको वो रखता था। जिस किसान के साथ उसका बनता नहीं था उसको वो बेदखल कर देता था, उसको मतलब अपने किराए के खेत से बाहर निकाल देता था। जैसे मान लो आज भी जैसे कोई किराए का मकान देता है, कमरा देता है, तो कोई अगर टाइम से किराया नहीं पटाएगा या फिर कुछ आड़ा टेढ़ा काम करेगा तो जो मकान मालिक है उस किराएदार को भगा देगा। तो सेम यहां पर हो रहा था, जो जमींदार था जो कि भूमि का मालिक था वो अपने किराएदार को जब चाहे तब निकाल सकता था। तो इससे क्या था कि जो किसान थे वो बड़े परेशान हो गए थे। क्यों? क्योंकि किसान जो जिन गांवों में रहते थे उन्हीं गांव के खेतों को वो किराए पर लेंगे ना, थोड़ी ना कोई दूर के गांव के खेत को किराए पर लेंगे। तो अगर कभी भी किसी किसान का जमींदार के साथ थोड़ा बहुत भी झगड़ा या कुछ मनमुटाव हो जाता तो जमींदार जो है किसान को भूमि से अलग कर देता था, उसको फिर दूसरे जगह जा करके अपना गुजारा करना पड़ता था, दूसरे जगह जा करके किराए पर जमीन लेना पड़ता था। तो इससे जो है उनको अपना गांव छोड़ करके दूसरे स्थान जाना पड़ता था, मतलब किसानों को काफी तकलीफ होती थी। इसके अलावा भूमि का किराया भी बहुत ज्यादा था, तो हमेशा किसानों को अपनी भूमि से बेदखली का भय बना रहता था, मतलब कि कभी भी जमींदार उनको जो है लात मार के निकाल सकता है, तो ये भय उनको बना रहता था, चाहे वो टाइम से किराया दें या कुछ भी करें, अगर जमींदार का दिमाग खराब हो गया तो वो भगा ही देगा। तो किसान बड़े परेशान थे और बीच बीच में बीच बीच में उन्होंने इस चीज का विरोध भी जताया। तो अठारह सौ उनसठ में इसी चीज को, इसी परेशानी को दूर करने के उद्देश्य से बंगाल किराया अधिनियम पारित किया गया। इस अधिनियम के तहत क्या था कि अगर कोई किसान पिछले लग, लगातार पिछले बारह वर्ष तक समान किराए पर खेती कर रहा है, हाँ ये हो गया पहला पॉइंट, मतलब पिछले बारह वर्षों तक समान किराए पर खेती कर रहा है। दूसरा बोला गया कि अगर कोई किसान लगातार बीस वर्षों तक किराए की भूमि पर खेती कर रहा हो, पहले वाले में समान किराया, समान किराया मतलब एक ही टाइप का, एक ही समान किराया देते हुए वो जो है खेती कर रहा है। उसके बाद जो दूसरा पॉइंट बोला जा रहा है बीस वर्षों तक, एक मिनट, हाँ ठीक है ठीक है, बारह वर्ष और बीस वर्ष, मतलब कि बारह वर्ष तक वो जो है लगातार किराए की भूमि पर खेती कर रहा है। दूसरा, अगर वह बीस वर्षों तक लगातार समान किराया देते हुए खेती कर रहा है तो उस किसान को भूमि का स्वामी मान लिया जाएगा। यहां पर बारह वर्ष बीस वर्ष को समझिएगा, बारह वर्ष वो मान लो बारह वर्ष तक लगातार एक ही खेत में आ, किराया दे करके खेती कर रहा है। दूसरा बोला जा रहा है बीस वर्ष, पता नहीं ये काहे के लिए ऐसा बारह बीस बारह बीस किया गया था, तो बीस वर्ष यहां पर बोल रहा है समान किराया, चाहे वो अलग अलग खेत हो, लेकिन एक ही समान किराया दे करके वो खेती कर रहा है, तो ऐसे किसान उस भूमि के स्वामी मान लिए जाएंगे। ये जो है इस अधिनियम के तहत हो रहा था। अब इस अधिनियम का किसानों ने तो स्वागत किया कि भाई बड़ा अच्छा है कि हमको जो है भूमि का मालिकाना हक मिल जाएगा, लेकिन जमींदार भूमि के मालिकाना हक को भला कैसे छोड़ने वाले हैं। तो इस ये अधिनियम आया तो था अच्छे काम के लिए, लेकिन ना अठारह सौ तिहत्तर और छिहत्तर के बीच एक विद्रोह होता है, पाबना विद्रोह। ये किनके विरुद्ध हुआ था पाबना विद्रोह? तो जमींदारों के विरुद्ध। और यह विद्रोह, इस विद्रोह का कारण यही बंगाल किराया अधिनियम था, क्योंकि अंग्रेजों ने तो लागू कर दिया लेकिन जमींदारों ने इसका पालन नहीं किया। उन्होंने तरह तरह के इसके, इसमें काफी सारे लूप होल भी थे, जैसे कि क्या बोल रहा है, समान किराए पर, तो जो जमींदार है वो किराया कम ज्यादा करता रहेगा, तो समान किराया कहां हुआ, तो ये चीज था। तो जो जमींदार हैं इस अधिनियम का उल्लंघन करना शुरू कर देते हैं, तो इसीलिए पाबना विद्रोह होता है सन अठारह सौ तिहत्तर छिहत्तर में। तो अठारह सौ उनसठ में बंगाल किराया अधिनियम आपसे पूछा जा सकता है ये किसके समय में लाया गया था, तो ये बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद देखिएगा न्यायिक सुधार, न्यायिक क्षेत्र में इसने क्या सुधार किए थे, इसको भी थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं। न्यायिक सुधार, इसके समय में एक एक्ट पारित हुआ था, एक्ट पारित हुआ था Indian high court act, Indian high court act, Indian high court act ये अठारह सौ इकसठ में पारित हुआ था। कब? अठारह सौ इकसठ में। और इस इंडियन हाई कोर्ट एक्ट के तहत बंबई, आज का जो मुंबई है पहले बंबई कहलाता था, मद्रास और कलकत्ता, इन तीनों स्थानों पर एक एक हाई कोर्ट खोला गया। हाई कोर्ट मतलब उच्च न्यायालय स्थापित किया गया। इससे पहले सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हो चुकी थी, दीवानी फौजदारी न्यायालय भी थे, लेकिन उच्च न्यायालय जो है कहीं नहीं था। तो ये Indian Indian high court act के तहत अठारह सौ इकसठ में बंबई, मद्रास और कलकत्ता में हाई कोर्ट मतलब उच्च न्यायालय स्थापित किए गए। इस चीज को ध्यान रखिएगा। इसके बाद अगला जो इंपॉर्टेंट चीज है मैकाले।
देखिएगा मैकाले कौन था? एक तो मैकाले की शिक्षा नीति बड़ी प्रसिद्ध है ना, मैकाले की शिक्षा नीति। तो मैकाले कौन था भाई? मैकाले देखो ये ना, मैकाले 1833 के चार्टर एक्ट के तहत गवर्नर जनरल के परिषद में चौथे सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया था। देखो 1833 का जो चार्टर एक्ट था उसमें यह बोला गया, उस समय तक ना गवर्नर जनरल की परिषद में तीन सदस्य हुआ करते थे, तो उस अधिनियम के तहत गवर्नर जनरल की परिषद में चौथे सदस्य की व्यवस्था की गई और जो चौथा सदस्य होगा वो विधि संबंधी ज्ञान रखता होगा, विधिवेत्ता होना चाहिए चौथा सदस्य। इसके बाद अठारह सौ अट्ठावन के अधिनियम में पांचवां सदस्य जोड़ा जाता है, सॉरी अठारह सौ अट्ठावन में नहीं, अठारह सौ इकसठ में जोड़ा जाता है, जो कि विधिवेत्ता होना चाहिए पांचवा सदस्य भी। तो चौथा और पांचवा सदस्य विधिवेत्ता। तो 1833 में लॉर्ड मैकाले को विधिवेत्ता के रूप में चौथे सदस्य के रूप में एंट्री दी जाती है। कहां पर? गवर्नर जनरल के परिषद में। तो ये जो है मैकाले 1833 के बाद विलियम बेंटिक के समय में, जो उस समय गवर्नर जनरल था, तो उसके समय में इसने जो है कानूनों के संहिताबद्ध का कार्य शुरू किया था। इसको बोला जाता है मैकाले की दंड संहिता, मैकाले की दंड संहिता। तो इसी ने जो है भारत में कानूनों को संहिताबद्ध करना शुरू किया था। किसने? लॉर्ड मैकाले ने। तो ध्यान रखना है, ये 1833 में गवर्नर जनरल के परिषद का चौथा सदस्य जो कि विधि सदस्य था उसके रूप में इसकी एंट्री हुई थी। और ये इसने जो आ, क्या कहते हैं, जो भारतीय कानून थे उनको संहिताबद्ध करना शुरू किया और इसके द्वारा जो तैयार किया गया था उसको कहा जाता है मैकाले की दंड संहिता। तो ये जो मैकाले की दंड संहिता है इसको सन 1860 में अंतिम रूप से स्वीकार किया गया। कब? सन 1860 में इसको अंतिम रूप से स्वीकार किया गया और इसी को आज हम लोग आईपीसी के नाम से जानते हैं, भारतीय दंड संहिता, भारतीय दंड संहिता, इंडियन पीनल कोड जिसको बोला जाता है ना, तो ये यही है। 1860 में इसको आ, स्वीकार किया गया। वैसे इसकी शुरुआत, इसके संहिताबद्ध होने की शुरुआत जो है 1833 के बाद से शुरू हो गई थी, लॉर्ड विलियम बेंटिक के समय, लॉर्ड मैकाले के द्वारा। तो शुरुआत में इसको लॉर्ड मैकाले की दंड संहिता कहा जाता था और 1860 में इसको अंतिम रूप से स्वीकार किया गया। और आज भी जो है यही चीज हमारे भारत में चलती है। बोलते हैं ना आईपीसी की धारा इतना, भारतीय दंड संहिता की धारा क्रमांक इतना इतना इतना, तो बीच बीच में काफी सारे संशोधन भी हुए और अभी तक जो है यही आईपीसी हमारे यहाँ जो कानून व्यवस्था है उसको संचालित करने के लिए अपनाया हुआ है अभी भी। अच्छा, ये जो आईपीसी है ना, मतलब 1860 का जो आईपीसी है <clears throat> इसी को पाकिस्तान ने भी अपनाया, बांग्लादेश ने भी अपनाया। इसके अलावा इससे मिलता जुलता आईपीसी या फिर कहें दंड संहिता, अंग्रेजों के जहां जहां भी गुलाम देश थे ना, चाहे आसपास के श्रीलंका हो कोई सा भी हो, तो वहां भी कुछ कुछ ऐसे ही टाइप का दंड संहिता चलता है। हाँ, अभी संशोधन काफी हो चुके हैं, पाकिस्तान में भी काफी संशोधन, बांग्लादेश में भी काफी संशोधन, तो काफी सारा डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। लेकिन जो शुरुआत होती है इन सभी देशों की दंड संहिता की, पाकिस्तान हो, भारत हो या बांग्लादेश, जड़ कहाँ है? 1860 का आईपीसी। और उससे भी अगर पीछे जाए तो 1833 मैकाले की दंड संहिता। तो इस चीज को भी आप लोग ध्यान रखिएगा, बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें दीवानी, फौजदारी, इन सब चीजों को शामिल किया गया था। इसके बाद lord कैनिंग के समय की और महत्वपूर्ण घटना 1861 का भारतीय परिषद अधिनियम। हम लोगों ने पिछले वीडियो में देखा था ना भारतीय परिषद अधिनियम, तो वो भी जो है इसी के टाइम पर आया था। लिखना पड़ेगा क्या? खैर हो जाएगा, आप लोग याद रखिएगा 1861 का भारतीय परिषद अधिनियम। अब देखिएगा अठारह के अधिनियम में एक चीज बोला गया था महारानी का घोषणा पत्र में ना, कि अब से जो है जो ब्रिटिश सरकार, चूंकि अठारह के बाद भारत का शासन ब्रिटिश सरकार ने सीधे अपने हाथ में ले लिया, तो ब्रिटिश सरकार ने भारत में जितने भी देशी राज्य थे ना, उनको ये वायदा किया कि अब हम लोग जो है भारत में अपना विस्तार नहीं करेंगे, मतलब कि भारत में जितने भी देशी राज्य हैं उनका विलय ब्रिटिश क्षेत्र में नहीं करेंगे, ये वचन दिया जाता है। लेकिन उसके स्थान पर एक दूसरी नीति अपनाई जाती है, वो होता है अगर कोई भी देशी रियासत, देशी राज्य अगर कोई आ, गलत काम करता है, मतलब कि कुशासन, अच्छे प्रकार से शासन नहीं कर पाता है, ढंग से शासन नहीं करता है, भ्रष्टाचार करता है, तो उसको जो है भ्रष्टाचार कुशासन के आधार पर दंडित किया जा सकता है। तो ये जो है नया नीति ये लोग निकाल लेते हैं, मतलब कि भाई कैसे भी करके उनके ऊपर नियंत्रण बना रहे, ऐसे खुला भी नहीं छोड़ सकते, खुला छोड़ देंगे तो वो लोग फिर ताकतवर हो जाएंगे ना, क्योंकि विलय नहीं करेंगे, ये गारंटी दे दिया, वादा कर दिया कि हम लोग जो है अब किसी भी राज्य का विलय नहीं करेंगे। नहीं तो देखो डलहौजी ने कैसे हड़प नीति का बहाना करके कि भैया तुम्हारा कोई बेटा नहीं है, उत्तराधिकारी नहीं है, तो तुम्हारा राज्य हमारा हुआ। अवध में क्या बोला, तुम कुशासन कर रहे हो, तुमको जो है ढंग से शासन करना नहीं आता है, जनता परेशान है, तुम जाओ कलकत्ता, कलकत्ता भेज दिया गया था वाजिद अली शाह को, और अवध को जो है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के क्षेत्र में मिला दिया गया था। तो अब जो है बोला गया कि हम जो है इस टाइप के काम नहीं करेंगे, और जो डलहौजी की हड़प नीति थी ना उसको भी समाप्त कर दिया जाता है। और उसके बाद बोलते हैं कि हम लोग अब इस टाइप का काम नहीं करेंगे, लेकिन दूसरे प्रकार की नीति अपना लेते हैं कि कैसे ना कैसे करके तो उनको अपना हंटर चलाना ही था। तो कुशासन, भ्रष्टाचार, इन सब का आरोप लगा करके आगे चल करके काठियावाड़ हो गया, अलवर हो गया, गुजरात में जो बड़ौदा है वहां के जो मराठा शासक थे उनके ऊपर जो है कुशासन का आरोप लगा लगा करके उनको दंडित किया गया। और जो बड़ौदा का जो शासक था मल्हार राव गायकवाड़, उसको तो सत्ता से, सिंहासन से ही अपदस्थ कर दिया गया और उसको मद्रास निर्वासित कर दिया गया। लेकिन इनमें से किसी भी राज्य का विलय ब्रिटिश क्षेत्र में नहीं किया गया। अगर किसी राजा, किसी राजा को पदच्युत कर दिया जाता था तो फिर अंग्रेज जो है वहां अपने हिसाब से उसी वंश के किसी व्यक्ति को राजा बना देते थे। मतलब कि इन देसी रियासतों पर, देसी राज्यों पर अंग्रेजों का पूर्ण नियंत्रण बना हुआ था और इसीलिए उन्होंने बोला कि अगर कोई कुशासन करता है, भ्रष्टाचार करता है तो उसका निर्णय, फैसला हम लोग करेंगे। मतलब उनका हंटर जो है शांत नहीं रहना चाहिए। तो ये सारा कुछ आप लोग ध्यान रखेंगे lord कैनिंग के बारे में। कार्यकाल था अठारह सौ छप्पन से अठारह सौ बासठ, तो यहां से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। इसके बाद आने वाले वीडियो में हम लोग आ, चार वायसरायों को एक साथ पढ़ेंगे क्योंकि उनका छोटा-छोटा सा कार्यकाल है, लेकिन उनसे भी काफी सारे प्रश्न बनते हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही।